असलाम उलेकुम रामतुल्लाइ वरकातू दोस्त अहबाब बुजरुगवार और मैं आज मैं आप लोगों से मुखातब होने का एक मौजू के तहत कोशिस कर रहा हूँ जिसका मौजू यह हो सकता है कि नया जाल लाए पुराने शिकारी अब यह आपने देखा होगा कि हमारे पुराने वकिल साहिब ने लाइव आ करके कुछे लेपा पोती करने के कोशिस की है खैर वकिल साहिब मैं आप से और तमाम भाईयों से कहना चाहता हूँ कि हमारे यहां मजभब इसलाम में यह बात बहुत मशूर है कि एक सुराख से एक जानवर के सुराख से मौमिन आदमी कभी दो बार नहीं डसा जाता है लेहाजा यह भी मशूर है कि अगर कोई शर्मिंदा है अगर कोई नादिम है अपनी गलत कामों पर तो ऐसा भी नहीं है कि उसको माफ ना किया जाए आपक्टर नॉहरा शेख साहबा के साथ आप थे बाद में आप भागी हो गए दुष्मनों के हाथों से खेलने लगे बाद में आपको शर्मिंदगी हुई अगर आपा डाक्टर नोहरा शेख साहिब आपको माफ कर देती हैं तो हम तमाम इन्वेश्टर भी माफ कर देंगे वरना हम ये समझेंगे कि दुनिया का एक पहला वकील वो भी सुप्रीम कोड का उसने अपने ही कलाइंड के खिलाफ बगावत की और उसको तादेर फ़साने के लिए चालों पर चाले चलता रहा और दुश्मनों के हाथों से खेलता रहा लिएदा आपने देली के रिपोर्टर से देली के जनरलिस्ट में से मिलने की तमन्ना जाहिर की है खाहिश का इजहार किया है तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जब जिस वक्त जहां आप चाहें बुलाने जनरलिस्ट हाजर होगा लेकिन ये भी बता देना चाहता हूँ कि आपके मुलहक होने के केस लड़ने की वज़े से हम लोग आपकी बहुत इज़त करते थे लेकिन अभी फिलहाल जब तक आप अपने गल्तियों का इजाला नहीं कर लेते हैं तब तक हम लोग की नजरों में जर्रा बराबर आपके वकात नहीं है सरो ठीक है लाजा दोसरी बात मैं तमाम इन्वेस्टर भाईयों को बता देना चाहता हूँ कि कल ट्रेबल पॉइंट की वीडियो आप लोग ने देखा होगा उसका मामिला ये हुआ कि जब ट्रेबल पॉइंट के मालिक और उनकी एहलिया पुलिस लेकर के आ हुआ था और पुलिस ने दवड़ाया तो लेकिन वह भागने में काम्याब रहा लेहाज आज पूरी दुनिया ये जान चुकी है कि एमाईयम और उसके गुर्गे वो का पार्लर के पीछे आड में हरामकारी करते हैं और गुंडागर्दी करते हैं और लंडियों के हम लोग भी खड़े हैं अभी डारेक्टर साहब से बात हो रही थी मेरी तो डारेक्टर साहब ने एक शेर पड़ा कि तमाम इन्वेस्टर भाईयों के सपोर्ट को देख करके मैं ये कहने में जिजग नहीं मैसूस करता हूं कि मैं अकेले ही चला था मैं अकेला ही चला था ज तमाम गलत फहिमियों का इजाला किया है मैं आप तमाम लोगों को सलाम पेश करता हूँ अभी फिलाल मेरे लाइव आने का एक खास मकसद यह है वाईयो कि कुछ गलत कार सियाह कार अपने आपको हैं तो वो कॉंग्रेस हैं तो वो माईयम के लेकिन कॉंग्रेस में होने का खिलाफ जहर अफ्छानी करने की कोशिश करते हैं तो मैं इस वीडियो के साथ इस वीडियो के जरिया संझे निरोपन जी और तमाम कॉंग्रेस कमेटी के लोगों से यह बता देना चाहता हूँ जैसा कि बारहा मैंने दिल्ली में तमाम लेडराँ से जो भी दिल्ली बैटते के जरिया मैंने उनको बताने की कोशिस की है कि आप डाक्टर नोहरा शायक साहिबा के साथ जुल्म हुआ है उनको एमाईयम वालों ने फसाया है डेर करके और बे सहारा अपने आपको महसूस करके लहाजा आप लोग अब अब तीन बज़े से उनसी आहे कारों की संजे निरूपन जी से मुलाकात है उससे पहले आप तो संजे निरूपन जी से को एसमेस करके फोन करके यह बताने की कोशिस करें कि हम 99 परसंट लोग यह ग्रूप आप कंपनी के तमाम इम्पराल आप डाक्टर नोहरा शेक साहि हैं और उनकी उनके साथ हर तरह से हिमायत का वादा भी करते हैं दावा भी करते हैं और खड़े भी हैं तो आप उनको एसमेस करें संजे निरूपन जी को और बताएं कि आप डाक्टर नोहरा शेक साहिवा के ऊपर जुल्म हुआ उनको घलत फसाया गया है वहर तरह से बाइ कि आप डाक्टर नोहरा शेक साहिवा को उन लोगों ने जो मुलक को हमेशा तक्सीम करने की कोशिश करते हैं और वो शक्स जो मिलने के लिए आप से आ रहा है वो मुंबई में सबसे बड़ा एमायम का गुर्गा है लेहाजा आप पहली बात उससे मुलाकात ना करें और मायम के हाथों से खेलता है आपके कॉंग्रेस में अगर इसकी मौजूदगी रही तो आपको बड़ा नुकसान उठाने पड़ेगा लहाजा तमाम इनवस्टर भाईयों को मैं संजे निरोपम जी का मुबाइल नंबर देता हूँ आप उन लोगों को समस करके ये बताएं कि हम लोग आपा डाक्टर नोहरा शैख साहिबा के साथ हैं और रहेंगे लहाजा जो लोग उनके खिलाफ करें हैं उनसे हम बगावत का उनसे हम इखतलाफ का इजहार करते हैं संजे निरोपम जी का नंबर है 9821-345666 फिर से बताता हूँ 9821-345666 और दोसरा नंबर है 9930483666 फिर से 9930483666 तो आप लोग संजे निरोपम जी को समस करके फोन करके बताएं कि आपा डाक्टर नोहरा शैख साहिबा को गलत फसाया गया है और M.I.M. मुआलों की चालों से फसाया गया है क्योंकि आपा डाक्टर नोहरा शैख साहिबा ने एक पॉलिटिकल पार्टी लंच किया था तो उसकी वज़े से ये तमाम सियाह कार लोग M.I.M. के लोग डिर गए और उन्हें अपने पॉलिटिकल अप्रोच की वज़े से इधर उधर गुमाया है तो लेहाजा आप लोग संजे निरुपमजी से मुलाकात भी करें और अबू आसिम आजमी साहिब से भी मुलाकात करके आपा डाक्टर नोहरा शैख साहिबा के साथ खड़े होने का सुबूत दें असलाम उलेकुम और आमतुल्ला है बटाते हैं